नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम babloo verma, Paper Hacker में आपका स्वागत है। आज हम देखने वाले हैं B.Com 3rd year वालों के लिए रहने वाला यहाँ पर मैंने Management Accounting का मॉडल पेपर 2022। तो फ्रेंड्स यहाँ से आपको मिलने वाले हैं सारे के सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में। तो फ्रेंड्स 2022 का ये अपना मॉडल पेपर रहने वाला है, ठीक है। तो भाई अगर इसका नोट्स डाउनलोड करना है तो कहां से करेंगे, क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो आपने दे दिए, तो भाई नोट्स कहां से लें अब? तो नोट्स आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक, और वहां से आप अपना नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं और पढ़ सकते हैं और भाई टॉपर बन सकते हैं 2022 के। तो बढ़ते हैं, देखते हैं कौन कौन से यहाँ पर मॉडल पेपर में हमारे अंदर क्वेश्चन आ जाते हैं जो 2022 में छप रहे हैं। भाई क्या हो रहे हैं, छप रहे हैं, छप। तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर 1 जो है वो छप रहा है, कौन सा क्वेश्चन है भाई देखें तो हम भी, है ना। तो बात करते हैं, यहाँ देखिएगा फर्स्ट क्वेश्चन आता है प्रबंधकीय लेखा विधि की प्रकृति। जो प्रबंधीय लेखा विधि की प्रकृति, इसके क्षेत्र का वर्णन करना है, इसके उद्देश्य, महत्व और इसकी भूमिका भी बतानी है। भाई छप रहा है क्वेश्चन, क्वेश्चन तो छप रहा है 2022 में। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में देखने को मिलने वाला है, दे रखा है प्रबंधकीय लेखा, लेखा विधि जो होती है, प्रबंधकीय लेखा विधि से क्या आशय, वही बात दे रखी है, प्रबंधकीय लेखा विधि की प्रकृति, तो आज तो बताना ही पड़ेगा वहां पर भी। क्वेश्चन वही से मैं कह रहा हूं, क्वेश्चन छपेगा ये, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन मॉडल पेपर करने वाला है, प्रबंधकीय लेखांकन, प्रबंधकीय लेखांकन तथा वित्तीय लेखांकन में आपको क्या करना है भाई, अंतर बता देना। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, ठीक है। आगे देखो नेक्स्ट क्वेश्चन जो मॉडल पेपर का 2022 में आपको पेपर में छपते हुए देखने को मिलेगा। देखो बात करते हैं वित्तीय विवरण क्या होता है, जो वित्तीय विवरण है वो है क्या, इससे क्या आशय है, इसकी परिभाषा बताओ, गुण बताओ, विशेषताएं बताओ, उद्देश्य बताओ, सीमाएं तथा इसके कार्य भी बता दो भाई। वित्तीय विवरण क्या है, क्वेश्चन पेपर में छप रहा है 2022 में देखने को मिलेगा। आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन मॉडल पेपर का हो जाता है वित्तीय विवरण की विशेषताएं। अरे विशेषताएं यहां भी दे रखा है, वित्तीय विवरण की विशेषताएं, प्रकृति और कार्य महत्व के बारे में बताना है, जो ऊपर है वही नीचे है भाई, सेम क्वेश्चन, कोई बात नहीं, रिपीट लिख रखा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन मिलेगा देखने के लिए, मिलेगा देखने के लिए, छपते हुए दिख रहा है यहां पर मुझे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन का क्या रहने वाला है, वर्तमान में वित्तीय विवरणों में क्या आधुनिक प्रवृत्ति दिखाई देती है। तो वर्तमान में जो वित्तीय विवरण होते हैं उनमें क्या आधुनिक प्रवृत्ति दिखाई देती है, बता दो फटाफट, क्या दिखाई देता है आपके लिए, है ना, बता सकते हो, एक बार पढ़ लो उसके बाद बता देना, हेडिंग पर फोकस देना, हेडिंग पर नंबर अच्छे मिलेंगे, टॉपर बनोगे। बस इतने ही पढ़ लेना और हेडिंग लिखकर आंसर देना, हेडिंग बहुत फोकस करती है, हेडिंग से नंबर बढ़ते हैं, ध्यान रखना, हेडिंग डालकर ही उत्तर देना। आगे बढ़ते हैं, अनुपात विश्लेषण, अनुपात विश्लेषण होता क्या है, इसका महत्व, आवश्यकता, सीमाएं और आपको सावधानियां भी बतानी पड़ेंगी भाई, सावधानियां भी बतानी पड़ेंगी। आगे देखो नेक्स्ट क्वेश्चन जो एग्जाम में छपेगा, मिलेगा आपको देखने के लिए। बात करते हैं फंड बहाव विवरण क्या है। जो फंड बहाव विवरण है वो है क्या, इसके बारे में बताओ, तैयार करना, इसका महत्व बताओ, इसका प्रकार तथा इसके उपयोग बताओ, इसका अर्थ क्या है, इसका निर्माण बताओ मुझे। फंड बहाव विवरण है क्या, बहुत इंपॉर्टेंट और छपते हुए एग्जाम में दिखेगा भाई, है ना। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो मिलेगा आपको देखने के लिए, देखा है रोकड़ प्रवाह विवरण क्या है। हमने देखा फंड फंड बहाव विवरण, अब देखो रोकड़ प्रवाह विवरण क्या है, इससे आप क्या आस है, इससे इसकी परिभाषा क्या है, उपयोग तैयार करने की विधि भी बता देना, कैसे तैयार होता है भाई, ठीक है ना। आगे देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनने वाला है, सीमावर्ती लागत पद्धति। जो सीमावर्ती लागत पद्धति है उसके बारे में को स्पष्ट करना है तथा लाभ हानि बता दो, इसकी लाभ हानि है क्या। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, छपरा एग्जाम में पढ़ लो फटाफट। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन modal paper का क्या रहने वाला है। देखा है विभेदात्मक लागत पद्धति का क्या अर्थ है और इसकी बता दो विशेषताएं, क्या बता दो विशेषताएं, विशेषताएं बता दो इसकी, ठीक है। आगे देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, अवशोषण या, या है या, ध्यान रखना, अवशोषण या संविलयन लागत विधि क्या है। संविलयन जो लागत विधि है वो है क्या, समविच्छेद विश्लेषण प्रयोग तथा इसकी सीमाएं बता दो। बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, छपते हुए दिख रहा है और एग्जाम में मिलेगा आपके लिए। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या मिलने वाला है एग्जाम में और मॉडल पेपर का हो जाता है नेक्स्ट क्वेश्चन, बजट एवं बजटिंग, ध्यान रखना बजट एवं बजटिंग को क्या करना है, परिभाषित करना है, इसकी परिभाषा लिखना है दोनों की, इसके अर्थ बताना है, उद्देश्य बताना है और आपको शंकाओं तथा उसके लाभ भी बारे में बताना है, इसके लाभ क्या हैं और इसकी संख्याएं क्या हैं ये भी आपको बताना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, बजटरी नियंत्रण क्या है, वही बात है, यहाँ बजटिंग कर दिया, बजटरी कर दिया। बजटरी नियंत्रण क्या है उसके उद्देश्य बता दो, विशेषताएं, सीमाएं और नियंत्रण सीमाएं भी आपको बतानी है। विशेषण सीमाएं तो बतानी है, विशेषताएं और सीमाएं, साथ में नियंत्रण सीमाएं भी बतानी है, एग्जाम में मिलेगा देखने को। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन modal paper का होता है रोकड़ बजट क्या है, महत्व, उद्देश्य तैयार करना आपको बताना है इसके लिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आगे देखो मॉडल पेपर का नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहने वाला है, उत्तरदायित्व। लेखांकन से आप क्या समझते हैं, जो उत्तरदायित्व है उस लेखांकन से आप क्या समझते हैं, मुख्य लक्षण बताना है इसके कौन कौन से हो जाते हैं, ठीक है।
आगे देखिएगा, निष्पादन बजट क्या है, निष्पादन बजट है क्या, इसके महत्व और इसकी सीमाएं खोलकर लिख दो, हेडिंग डालकर, ठीक है। खुल के लिखना है एग्जाम में, खुल के, क्योंकि जब पढ़ के जाएंगे तो एग्जाम में खुल के लिखेंगे और खुलकर क्या मिलेंगे, फिर नंबर मिलने वाले हैं आपके लिए और टॉपर बनने वाले हो। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां देखा है शून्य आधार बजट क्या है, शून्य आधार बजट क्या होता है, इसके गुण दोष बताओ, छप रहा है भाई छप, ठीक है। आगे देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, शून्य आधारित बजटिंग की विचारधारणा आपको बताना है क्या होती है, इसके पूर्व शर्तें भी बता देनी है कौन कौन सी होने वाली हैं। आगे देखो मॉडल पेपर, नेक्स्ट क्वेश्चन बनने वाला है मॉडल पेपर का। बात करते हैं प्रमाप लागत विधि, जो प्रमाप लागत विधि है वो है, वो है क्या, इसके उद्देश्य की विवेचना करना है और लाभ भी आपको खुलकर लिखना है, खुलकर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, देखा है तुम्हारा विचरणांश, क्या विचरणांश विश्लेषण, विचरणांश विश्लेषण के आपको उद्देश्य बताने हैं, इसके प्रमाण लागत विधि जो होती है उसको बताना है, बजटरी नियंत्रण क्या होता है इसको भी साथ में लिख देना है, बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को देखो, प्रमाप लागत और अनुमानित लागत क्या है, ऐतिहासिक लागत और सॉरी इन सब में क्या बताना है, तीनों में आपको अंतर बता देना है, तीनों में क्या करना है अंतर। छप रहा है भाई छप, लिख लो, छप रहा है, देखने को मिलने वाला है एग्जाम में 2022 में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन मॉडल पेपर। अब यहां से कुछ अंकित प्रश्न हो जाते हैं जो आपके एग्जाम में देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। तो देखिएगा फर्स्ट क्वेश्चन हो जाता है अंकित रिलेटेड, प्रबंधकीय लोक लेखा के लाभ आपको बताना है और इसकी सीमाएं बता देना है, ठीक है। जो प्रबंधकीय लोक लेखा लोक लेखा विधि जो है, ठीक है, प्रबंधकीय लोक लेखा विधि जो हो जाती है उसके लाभ बताना है और इसकी सीमाएं खुलकर लिख देना है, बहुत ही अच्छे प्रकार से हेडिंग डालकर क्वेश्चन को अच्छे प्रकार से लिखना, ठीक है। आगे बात करते हैं तुलनात्मक आर्थिक चिट्ठा क्या है, जो तुलनात्मक आर्थिक चिट्ठा होता है उसके बारे में बताना है, इसके लाभ और इसका ढांचा बना देना है, क्या है इसका ढांचा बनाना नहीं बताना है, ठीक है। आगे बात करते हैं, यहां देखिएगा विनियोजित पूंजी पर प्रत्यय, विनियोजित पूंजी पर प्रत्यय की गणना करना है तथा इसके भाई लाभ बता देना है। छपेगा क्वेश्चन, छपेगा और मिलेगा 2022 में। आगे बात करते हैं संचालन अनुपात क्या होते हैं, स्कंद आवर्त अनुपात क्या होता है और चालू अनुपात क्या होता है, अंतर भी पूछेगा भाई, छप रहा है लिख लेना, देखने को मिलेगा। आगे बढ़ते हैं, तरल अनुपात क्या होता है, शोधन अज्ञात अनुपात क्या होता है, ऋण समता अनुपात क्या होता है बताना, छप रहे हैं छप, बस पढ़ लो, देखने को मिलेंगे। आगे देखिएगा प्रवृत्ति विश्लेषण क्या होता है इसके बारे में बताना है, स्वामित्व अनुपात और आर्थिक चिट्ठा आपको बनाम, आर्थिक चिट्ठा बनाम के बारे में आपको यहां पर बता देना है, ठीक है। इसकी लाभ हानि खाता भी देख लेना है, ठीक है, चिट्ठा वाला। आगे देखेगा, चिट्टे का आपको लंबवत रूप बताना है, चिट्टे का लंबवत रूप क्या होता है, कृत्रिम संपत्तियां क्या होती हैं, कार्यशील पूंजी एवं इसके महत्व बता देना है, कौन कौन से हो जाते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहने वाले हैं, बात करते हैं संचालन क्रियाएं तथा विनियोग क्रियाएं और वित्तीय क्रियाएं क्या हैं बता दो, अंतर भी पूछ सकता है। तो भाई छपने वाला है, छपने वाला क्वेश्चन और छप रहा है, देखना 2022 में मिल जाएगा आपके लिए। बात करते हैं सीमावर्ती लागत पद्धति की सीमाएं बताना है, तो सीमावर्ती की लागत पद्धति की सीमाएं हैं उनको बता दो, और विभेदात्मक लागत लेखा विधि जो होती है उसके बारे में भी आपको खुलकर लिखना है भाई, खुलकर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, शून्य आधार बजट बजटन, सूर्य शून्य आधार बजटन के क्या लाभ हैं तथा प्रत्यक्ष श्रम बजट क्या होता है, इसके बारे में आपको बता देना है। बस इतने ही क्वेश्चन आपको पढ़ना है और क्वेश्चनों को नहीं देखना है। तो एक बार सभी लोग क्या करना है भाई, स्क्रीनशॉट ले लेना है सभी के, स्क्रीनशॉट लेते जाओ, मैं रोकते जाऊंगा और चलाते रहूंगा आगे की ओर, तो स्क्रीनशॉट ले लेना क्योंकि 2022 में छप रहे हैं, छप भाई यही मिलेंगे, 15 से 16 क्वेश्चन है। अगर इतना भी नहीं पढ़ोगे एक साल में तो कोई फायदा नहीं है फिर पढ़ने का, है ना, कोई फायदा नहीं है फिर पढ़ने का, अगर इतना भी ना पढ़ सके और टॉपर ना आए तो, ठीक है। तो फ्रेंड्स B.Com 2nd year वालों के लिए यहाँ पर मैनेजमेंट का, अकाउंटिंग का पूरा की पूरा मॉडल पेपर मैंने आपको बता रखा है, 2022 का है, छप रहा है पेपर में आपके। तो क्या करना है भाई, वीडियो को कर देना है लाइक, खड़ा कर दो, लाइक वाले बटन को खड़ा होना चाहिए, है ना, लाइक करना, शेयर करना, शेयर क्या करना है भाई, शेयर करना है शेयर, और चैनल को कर देना है सब्सक्राइब। बेल आइकन को इतना तोड़ो जो कि दो भागों में डिवाइड हो जाए और नोटिफिकेशन तुम्हारे घर पर जा गिरे, ठीक है। लाइक करना, शेयर करना, चैनल को कर देना सब्सक्राइब। बस इतना ही कहूंगा। जय हिंद, जय भारत।